श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। देखिए, आज 23 सितंबर शुक्रवार के दिन त्रयोदशी तिथि है, प्रदोष का दिन है और आपको बहुत ही आसान सा उपाय करना है। प्रदोष काल के समय मात्र एक चावल का दाना लेना है और साथ में लेना है एक दीपक, जो आपके जीवन में आ रही धन संबंधित परेशानियों को दूर करने वाला है। जो पितृ दोष से जुड़ी कोई भी अगर धन संबंधित परेशानियां आपके जीवन में आ रही है तो उसे भी दूर करेगा। बहुत ही आसान सा उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुनकर के समझाने का पूरा प्रयास करूंगा, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ठीक है, अब इस उपाय को बिल्कुल ध्यान से समझना। देखिए, प्रदोष काल का समय सबसे उत्तम होता है और आज प्रदोष काल का जो समय रहेगा वो शाम को छह बजकर सत्रह मिनट से आठ बजकर उनचालीस मिनट तक रहेगा। मतलब इस समय के अंदर ही आपको ये उपाय करना है। देखिए, बहुत ही आसान सा उपाय है। देखिए, शुक्रप्रदोष है, इसीलिए आपको चावल यानी कि अक्षत का दाना लेना है। ध्यान रखें, अक्षत का जो दाना रहेगा वो खंडित नहीं होना चाहिए, यानी कि उसका क्षय नहीं होना चाहिए। ध्यान रखें, वो अखंड रहना चाहिए। ठीक है, देखिए, एक चावल का दाना शुक्रप्रदोष पर अगर हम इसका उपाय करते हैं तो इससे हमारा शुक्र ग्रह भी मजबूत होता है, जो हमारे जीवन में धन, ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि का कारक होते हैं। तो इसीलिए आपको चावल का उपयोग करना है। दीपक जो रहेगा वो आपको आटे का दीपक बनाना है। घर पे बिना नमक का आटा मड़े और उसी का दीपक बनाएं और उस दीपक के अंदर आपको घी भरना है और लंबी बाती लगाना है। ध्यान रखें, लंबी बाती लगाना है। अगर हो सके तो उसके अंदर आप एक चुटकी हल्दी भी आप डाल सकते हैं, क्योंकि दीपक के अंदर अगर आप एक चुटकी हल्दी डालते हैं तो वो दीपक जैसे ही प्रज्वलित होता है तो आसपास का जो ऑरा रहता है, वातावरण जो रहता है वो लक्ष्मीमय हो जाता है, क्योंकि हल्दी जो है वो माता लक्ष्मी को अत्यधिक प्रिय है। देखिए, प्रदोष काल का समय हमने आपको बता दिया और इसी काल के समय आपको ये एक चावल का दाना और ये वाला जो दीपक है ये लेकर के जाना है। अब ये दीपक आप कहाँ पर प्रज्वलित कर सकते हैं? सबसे पहली बात तो ये है, अगर आपके घर के आसपास या आप बेल वृक्ष के वहां पर जा सकते हैं तो आपको उत्तरमुखी ये दीपक लगाना है। सबसे पहले चावल का दाना जमीन पर रखेंगे, अक्षत का दाना, और उसी के ऊपर ये दीपक प्रज्वलित करेंगे और वहीं पर आपको ओम महालक्ष्मी नमः या ओम श्रीम नमः, लक्ष्मी जी के जो भी मंत्र आते हैं उनका आपको जाप करना है। आगे ही आपको बात समझ में। यदि आपके घर से बेल वृक्ष दूर है तो आप ये उपाय पीपल के पेड़ के वहां पर भी कर सकते हैं, या ये उपाय आप बरगद यानी कि वट वृक्ष के वहां पर भी कर सकते हैं। लेकिन हो सके तो आप बेल वृक्ष के वहां पर ही ये उपाय करें, क्योंकि दीपक लगाने के बाद आपके पितरों को प्रणाम करना है और पितरों से ये कहना है कि आप प्रसन्न हो और हमारे जीवन में जो भी धन संबंधित परेशानियां आ रही हैं वो आपकी कृपा से, आप चाहेंगे तो वो सब दूर हो जाएगी। ऐसे शुभ भावों के साथ उनको नमन करें और लक्ष्मी वृद्धि की आपको प्रार्थना करनी है कि जीवन में लक्ष्मी का आगमन बढ़े और आपको वहां पर बोलना है कि आपकी कृपा रहेगी तो जीवन में लक्ष्मी की वृद्धि रहेगी, तो आप कृपा दृष्टि बनाए रखना। बस इतना सा उपाय आपको करना है। अगर आपको कुछ भी समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती आपको नहीं करना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।